हेलो दोस्तों, राही व्लॉग में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट विनीत। आज जो हम विजिट करने वाले हैं वो key Monastery है। key Monastery बहुत ज़्यादा फेमस मोनेस्ट्रियों में से एक मोनेस्ट्री है और आज हमारे जो लोकल साइट बच गए थे key Monastery और एक chicham bridge, उनको आज हम देखने वाले हैं। ये जो key Monastery है टूरिस्ट द्वारा देखा जाने वाला सबसे ज़्यादा फेमस मोनेस्ट्रियों में से एक है। ये आप देख सकते हैं key Monastery का मेन गेट है और यहाँ पर बहुत सारे टूरिस्ट key Monastery को देखने आते हैं। तो हम भी key Monastery को देखेंगे। सबसे पुरानी मोनेस्ट्री बताई जाती है।
अभी हम आ चुके हैं key Monastery. key Monastery में थोड़ी सी ठंड थी तो इसलिए मैंने जैकेट को डाल लिया। एक चीज़ मैं आपको पढ़ा देता हूँ यहाँ पे, जो मोनेस्ट्री का जो टाइमिंग है ओपन होने का सुबह सात बजे और क्लोज होने का शाम को सात बजे है। और इसके आगे आप व्हीकल नहीं ले जा सकते। अगर आपको व्हीकल पार्किंग लगाना है, पार्किंग के लिए यहाँ स्पेस है तो आप अपनी गाड़ी यहाँ पार्क कर सकते हैं। और एक चीज़ जो सबसे ज़रूरी बात है, आपको यहाँ पे ड्रोन नहीं उड़ाना है, क्योंकि साफ साफ आप देख सकते हैं यहाँ पे वार्निंग करके लिखा हुआ है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। और अंदर जो मोनेस्ट्री है वो एक साइलेंट जोन है, तो आपको किसी भी तरह की कोई ऐसी आवाज़ नहीं करनी है जिससे किसी को भी कोई प्रॉब्लम हो। तो थोड़ा आगे चलते हैं।
key Monastery की हिस्ट्री के बारे में आपको बता देता हूँ। key Monastery के कुछ भाग अभी भी ग्यारहवीं सदी पुराने हैं और key Monastery के बारे में एक चीज़ और पता चली है, अगर किसी को कोई बहुत शिक्षा लेनी है तो वो यहाँ आकर बहुत शिक्षा लेते हैं। और स्पीति घाटी का सबसे बड़ा मठ यही है जो कि लामाओं का सबसे पुराना शिक्षा केंद्र है, यहाँ से शिक्षा प्राप्त करते हैं।
key Monastery में जो मोक शिक्षा लेते हैं उनका जो स्कूल है वो इधर है, थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। और बच्चे नीचे क्रिकेट खेल रहे हैं, तो चलते हैं थोड़ा आगे।
key Monastery में अभी ज़्यादा रश तो है नहीं, तो हम बिल्कुल आराम से यहाँ पर मोनेस्ट्री को देखेंगे। key Monastery का ये मेन गेट है, इससे होते हुए हम अंदर जाएंगे।
key Monastery के मेन गेट पे हम आ चुके हैं, सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर चलते हैं। काफ़ी ज़्यादा हाइट पे है तो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा सांस भर चुके हैं। और इसके पास का मैं व्यू आपको दिखाता हूँ। key Monastery के हम अंदर आ चुके हैं। जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ये जो है ये नया टेम्पल है, यानी गोम्पा बोला जाता है कि न्यू गोम्पा है। और जो पुरानी पुराना टेम्पल है वो उस तरफ से है। तो हम चलते हैं अंदर और देखते हैं। सबसे पहले हम अपने शूज़ को रिमूव करते हैं। और सबसे ज़रूरी बात मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ, जब भी आप किसी भी मोनेस्ट्री में जाएं तो किसी भी तरह की कोई हाउ हुल्ला ना करें, शोर शराबा ना करें, क्योंकि ये एक साइलेंट जोन होता है। और बिना पूछे किसी भी मोक की मैट पे ना बैठें, उनकी अनुमति के बिना ऐसा कुछ भी ना करें, जो कि सामने साफ-साफ लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं। तो चलते हैं अंदर। मंदिर अंदर से कुछ इस तरीके से है। ये मेडिटेशन रूम है।
तो अभी हमने अंदर key Monastery में दर्शन किए, बहुत अच्छा फील हुआ मुझे। और यहाँ पे एक सर बैठे हैं, उनसे थोड़ी हम बात करते हैं। सर ये क्या है?
Herbal tea herbal herbal.
lab ले Herbal tea इन्होंने हमें दी है। ए, कि, किस लिए दी जाती है?
ये हमारे यहाँ जितने भी लोग हैं हम सबको ये चाय पिलाते हैं जितने भी दर्शन करने आते हैं।
अच्छा जित अच्छा जी, तो इससे कोई फ़ायदा या कुछ?
इससे फ़ायदा हर कोई बोलता है कि इसे पीने से फीलिंग ठीक होता है जैसे ये किसी को सांस लेने में तकलीफ़ हो उनके लिए भी ठीक होता है।
जी, जैसे मैं पहले भी यहाँ पे आया था तो आप कोकोनट वाली टॉफ़ी भी देते हैं शायद।
हाँ जी हाँ जी। यहाँ पे हाँ जी।
हाँ, कोकोनट वाली टॉफ़ी, सत्तू और सत्तू का प्रसाद ऐसा
सत्तू वाला तो आज तो ख़त्म हो गई ना वैसे हम रखते थे।
ख़त्म हो गया। अच्छा अच्छा अच्छा। तो मुझे थोड़ा कुछ बताएंगे मंदिर के बारे में?
जी।
मंदिर के बारे में मतलब आपका जो ये गोम्पा है, की गोम्पा, इसके बारे में कुछ बताएंगे आप? कैसे, क्या इतिहास है इसका, क्या हिस्ट्री है?
हिस्ट्री मेन हिस्ट्री तो आप देख सकते हैं नीचे जैसे एक बोर्ड लगा पूरा उसमें हिस्ट्री पूरा लिखा हुआ है।
अच्छा अच्छा।
हाँ जी।
आप यहाँ क्या शिक्षा ले रहे हैं या?
हम लोग यहाँ यहाँ बैठना पड़ता है बारी बारी यहाँ एक एक बंदे बैठते हैं दो दो।
अच्छा, एक एक बंदे को बैठना पड़ेगा।
हाँ जी यार सब।
ये आपका रसोई घर है शायद, जहाँ तक मुझे पता है।
हाँ जी हाँ जी।
रसोई घर है नहीं आपका? Okay okay. Herbal tea बहुत स्वाद है इसमें, बहुत ज़्यादा टेस्टी है हर्बल टी। और यह प्रसाद में कोकोनट की टॉफ़ी या सत्तू का प्रसाद दिया जाता है। और आज शायद मखाने हैं। और ये रसोई घर है कुछ इस तरीके से।
मोनेस्ट्री को अंदर से हमने देखा और ज़्यादा हम वीडियो बना नहीं पाए अंदर क्योंकि ज़्यादा अलाउ होता नहीं है। अभी बाहर हम आए और बाहर का जो व्यू है वो आपको मैं दिखाता हूँ। बहुत ठंडी हवाएं यहाँ पर चल रही है। मौसम अभी यहाँ बर्फ़ तो नहीं है लेकिन हवाओं में अभी भी थोड़ा थोड़ा ठंडापन है जिससे कि मुझे थोड़ी ठंड लग रही है।
तो key Monastery से मैं बाहर आ चुका हूँ। बाहर जब मैं आया तो देखा कि बच्चे यहाँ पे क्रिकेट खेल रहे हैं, तो सोचा क्यों ना मैं भी थोड़ा खेल के देख लूँ। एक दो बॉल तो बनती ही है। भैया दोस्त सुनो, एक खेलूँ?
बस एक ही प्लीज।
बस एक ही। तो पुराने दिन याद आ गए। छोटे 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 छोटे।
आपको खेलना नहीं आता है। आते नहीं मारा। नहीं आता है। आता है।
आपने आपको आता है?
आपको आता है बोलो तो।
नहीं आता ना?
आता है झूठ, आप झूठ बोलते हो।
कैसे?
अभी आपने मारा ना।
कहाँ मारा? वो तो अपने आप लग गई, मेरे को कहाँ आता। अच्छा क्या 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 नाम आप लोगों के?
इसका तंजीन।
तंजीन, आपका?
मेरा सोनम।
एक बार हाई कर दो उधर। सोनम नाम आपका।
सोनम कहाँ पे
तो आप लोग रहते कहाँ हो?
मैं गांव गांव यहाँ रहते।
उस घर में रहते, स्कूल में रहते? स्कूल में?
हॉस्टल है वहाँ।
अच्छा, हॉस्टल में रहते हैं। चलो अच्छी बात है, मिलके अच्छा लगा आप लोगों से। तो थोड़ा बहुत हमने खेला। अभी हमारा जो key Monastery था वो कंप्लीट हो चुका है और अभी हम जाने वाले chicham bridge, जो कि वर्ल्ड का हाईएस्ट ब्रिज है, वहाँ जाएंगे और वहाँ का व्यू भी आपको दिखाएंगे। तो चलते हैं।
कुछ टाइम में हम chicham bridge पहुंचने वाले हैं। जब भी बाइकर्स को मैं देखता हूं राइड करते हुए तो बड़ा मन होता है, लेकिन मैंने सोच लिया है कि अगली बार जब मैं आऊँगा स्पीति करने तो मैं बाइक से ही आने वाला हूँ। देखना चाहता हूँ कैसा एडवेंचर होता है, बड़ा अच्छा लगता है इनको देख के। chicham bridge हम पहुँच चुके हैं। हमारे आगे जो गाड़ी है पहले हम उसको पुल पार करने देंगे, उसके बाद हम ब्रिज को क्रॉस करेंगे। तो जब तक हम यहाँ पर रुकते हैं।
अभी हम आ चुके हैं chicham bridge, जैसा कि आप देख सकते हैं सामने। और मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, एक ही समय पर एक ही गाड़ी पुल से निकल सकती है, जैसे कि आप देख सकते हैं सामने। थोड़ा आगे चलते हैं। आप लोगों को मैं एक बात बताता हूँ, जब chicham bridge का काम चल रहा था तो आप देख सकते हैं नीचे, मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। एक देख सकते हैं, तो ये ऊपर से गिर गया था, क्रेन है शायद मेरे हिसाब से। और नीचे जो नदी बह रही है वो स्पीति है।
अगर आप घूमने के शौकीन हैं और अगर आप नई जगहों को एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो आप chicham bridge को ज़रूर अपनी बकेट लिस्ट में डालें। मैं आपको बता देता हूँ, chicham bridge जो है वो चौदह हज़ार फीट की ऊंचाई पर बना हुआ एक ब्रिज है और इसको बनाने में पंद्रह करोड़ के आसपास पैसा लगा था। और ये पुल जो है ये सोलह साल के अंदर बन के तैयार हुआ है और इस पुल के बन जाने से लोगों का काफ़ी ज़्यादा समय बचा है। यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उनको काफ़ी ज़्यादा इससे बेनिफिट हुआ है कि अगर आपको यहाँ से मनाली निकलना है तो आप chicham bridge को क्रॉस कर आगे की तरफ बढ़ सकते हैं, लोसार से होते हुए मनाली की तरफ निकल सकते हैं।
तो अभी हम थोड़ा अपना लंच करते हैं यहाँ पे, और ये फूड एंड ड्रिंक्स में हम आ गए, तो करते हैं, देखते हैं कैसा इसका टेस्ट है। थोड़ा अंदर चलते हैं। अभी जो मैंने ऑर्डर दिया है, मैंने ऑमलेट बोली है और फ्राइड राइस बोले हैं। आते हैं आपको बताते हैं और खा के कैसा क्या उसका टेस्ट रहता है। तो अभी आ चुका है हमारा लंच, खा के देखते हैं कैसा क्या है।
अच्छा है। फ्राइड राइस भी अच्छे हैं। कंप्लीट करते हैं अपना लंच, फिर आपसे मिलते हैं रास्ते में। जब आप लोग लाहौल स्पीति कर रहे होंगे और आप kaza आएंगे या आप स्पेशल kaza आएंगे तो उसके लिए जो भी आपका बजट होने वाला है वो कुछ इस प्रकार होने वाला है।
kaza आने की मैं आपको डिटेल देता हूँ। अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं दिल्ली से kaza की तरफ तो जो आपके पास रास्ते होंगे वो दो रास्ते होंगे, एक वाया शिमला होते हुए और एक वाया मनाली होते हुए। अगर आप वाया शिमला होते हुए आते हैं तो आपकी जो डिस्टेंस होने वाली है वो बारह सौ छिहत्तर किलोमीटर होने वाली है और जो आपको टाइम लगने वाला है बत्तीस घंटे लगने वाले हैं। अगर आप वाया मनाली होते हुए आना चाहते हैं तो आपकी जो डिस्टेंस होने वाली है वो सात सौ उन्नीस किलोमीटर होने वाली है और जो आपको टाइम लगने वाला है वो अठारह घंटे लगने वाले हैं। kaza का जो लोकल साइट सीन है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। यहाँ पर लांगजा विलेज है। लांगजा विलेज में जो अट्रैक्शन पॉइंट है वो आपका होगा बुद्धा स्टैचू। सेकंड जो आपका होगा वो कॉमिक विलेज होगा। कॉमिक विलेज में अट्रैक्शन पॉइंट आपका होगा हाईएस्ट मोटरेबल रोड होगी। उसके बाद आप हिक्किम विलेज आ सकते हैं। हिक्किम विलेज का जो अट्रैक्शन पॉइंट होगा वो आपका हाईएस्ट पोस्ट ऑफिस होगा। चौथा आप chicham village आ सकते हैं। chicham village के अंदर जो अट्रैक्शन पॉइंट होगा वो हाईएस्ट ब्रिज होगा। लास्ट आपका key Monastery रहेगा। key Monastery के अंदर सबसे ओल्ड मोनेस्ट्री है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। kaza लोकल साइट आप एक दिन में आसानी से विजिट कर सकते हैं। आपको अर्ली मॉर्निंग उठना पड़ेगा ताकि आप इवनिंग तक अपने होम स्टे में आ जाओ। ऑप्शनल के लिए मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप यहाँ पर बाइक रेंट पे लेते हैं रॉयल इनफील्ड तो आपको हज़ार रुपये के आसपास पड़ेगी और स्कूटी जो होगी सात सौ रुपये के आसपास आपको यहाँ पर पड़ने वाली है। आपका जो फेयर होने वाला है उसकी डिटेल में आपको बता देता हूँ। ब्रेकफास्ट आपको एग ऑमलेट साठ रुपये में, अगर ब्रेड बटर जैम लेते हैं तो चालीस रुपये में हो जाएगा। लंच आपकी थाली होगी जिसमें आपको राइस दाल मिक्स वेज और चपाती मिलेगी। डिनर भी आपका सौ रुपये में थाली होगा जिसमें राइस राजमा मिक्स वेज और चपाती आपको मिलेगी। एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप यहाँ पर होम स्टे लेते हैं तो आप वहाँ पर हज़ार रुपये में रुक सकते हैं, जिसमें आप तो जो आपके टोटल और आपकी जेब से जो पैसा निकलने वाला है इस पूरे खर्चे में वो पर डे के हिसाब से दो सौ साठ रुपये निकलने वाले हैं अगर आप लो बजट ट्रैवल करते हैं तो।
तो जो मेरा kaza का जो लोकल साइट सीन थे वो मैंने आपको दिखा दिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपसे मिलते हैं नए व्लॉग पे नई जगह पे, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।